Hello everybody, myself Digraj Singh Rajput, welcome to Magnet Brains. इस वीडियो में हम क्या पढ़ने वाले हैं? इस वीडियो में हम पढ़ेंगे the Constituent Assembly के बारे में, देखेंगे Constituent Assembly क्या है और ये समझेंगे कि Constituent Assembly ने क्या किया है। इससे पहले वाले वीडियो में मैंने आपको बताया था किस तरह से हमारा जो कॉन्स्टिट्यूशन है वो जब हम बना रहे हैं तो हमारे सामने क्या क्या चैलेंजेस थे, कैसे हमने एक रास्ता तय किया, कहां कहां से सीखा है और हमारा जो आज हम एक सुंदर सा कॉन्स्टिट्यूशन देखते हैं वो कैसे बना है। ये सारा सब कुछ हम पिछले वीडियो में डिस्कस कर चुके थे। इस वीडियो में हम जानेंगे Constituent Assembly के बारे में। तो आपको एक बेसिक इंट्रोडक्शन पहले ही दे दूं मैं कि Constituent Assembly उस बॉडी को कहा जाता है, उस एक ग्रुप को कहा जाता है जिसमें कुछ लोग थे जिन्होंने क्या किया है, जिन्होंने हमारा कॉन्स्टिट्यूशन बनाया है। तो वो तो Constituent Assembly का आपको मैंने एक बेसिक इंट्रोडक्शन दे दिया, अब उसके बारे में और जानते हैं। स्टार्ट करते हैं। Who were the makers of constitution, how did they made it. ठीक है, तो कॉन्स्टिट्यूएंट हमारा जो कॉन्स्टिट्यूशन बना है, हमारा जो संविधान बना है, उस संविधान को बनाने वाले कौन थे? तो बनाने वाले थे Constituent Assembly के मेंबर्स। अब Constituent Assembly क्या है? तो Constituent Assembly एक इलेक्टेड रिप्रेजेंटेटिव्स की बॉडी थी। इलेक्टेड रिप्रेजेंटेटिव्स मतलब चुने हुए हमारे रिप्रेजेंटेटिव्स। अब अच्छा एक चीज और बताता हूं मैं कि उस समय पे वोटिंग तो थी नहीं, मतलब यूनिवर्सल अडल्ट फ्रेंचाइजी थी नहीं, सभी को वोटिंग राइट नहीं थे, वुमेन को वोटिंग राइट नहीं थे, तो तब कैसे इलेक्टेड रिप्रेजेंटेटिव हो सकते हैं ये? तो मैंने आपको ध्यान हो तो पिछले वीडियो में भी बताया था कि प्रोविंशियल लेजिस्लेटिव काउंसिल थी, मतलब प्रोविंशियल लेजिस्लेचर्स थी, अलग अलग प्रोविंस में अलग अलग उनकी, जैसे स्टेट गवर्नमेंट होती वैसे अलग अलग स्टेट गवर्नमेंट थी। उस समय पे ब्रिटिश गवर्नमेंट ने हमें लीनियंसी दे दी थी इस चीज की कि आप अपनी स्टेट गवर्नमेंट बना सकते हैं। तो क्या हुआ था कि उस प्रोविंशियल लेजिस्लेटिव असेंबली से क्या हुआ कि वहां पे वोटिंग होती है और वहां पे वोटिंग होने के बाद में वहां के लोग, वहां के जो लीडर्स थे स्टेट लेजिस्लेटिव असेंबलीज के, तो वो स्टेट लेजिस्लेटिव असेंबली के लीडर्स क्या करते हैं, Constituent Assembly में अपने एरिया से मेंबर्स को पहुंचाते हैं। तो इस तरह से Constituent Assembly के जो मेंबर्स थे उन्हें किसने इलेक्ट किया था? प्रोविंशियल लेजिस्लेटिव काउंसिल के लोगों ने। I hope it is clear. तो ये इलेक्टेड रिप्रेजेंटेटिव थे, ये इलेक्टेड रिप्रेजेंटेटिव्स जो थे तो इनका इलेक्शन कब हुआ था? जुलाई नाइनटीन फोर्टी सिक्स में। तो जुलाई नाइनटीन फोर्टी सिक्स में इलेक्शन होता है। इनकी पहली मीटिंग कब होती है? इनकी पहली मीटिंग होती है दिसंबर नाइनटीन फोर्टी सिक्स में। तो दिसंबर नाइनटीन फोर्टी सिक्स से कॉन्स्टिट्यूशन बनाना चालू करती है Constituent Assembly. ठीक है, तो इतना हमने Constituent Assembly के बारे में जाना कि एक इलेक्टेड रिप्रेजेंटेटिव्स की बॉडी थी जिसके इलेक्शन कब हुए नाइनटीन फोर्टी सिक्स में। इलेक्शन कैसे हुए? तो जो प्रोविंशियल लेजिस्लेटिव काउंसिल थी उस समय पे, तो उन्होंने क्या करा था, इन Constituent Assembly के मेंबर्स को चूज किया था सिंगल ट्रांसफरेबल वोट के सिस्टम से। और उसके बाद में क्या है, ये मीटिंग जो थी, तो ये मीटिंग कब हुई थी? इनकी पहली मीटिंग हुई थी दिसंबर नाइनटीन फोर्टी सिक्स, मतलब दिसंबर नाइनटीन फोर्टी सिक्स से इन्होंने कॉन्स्टिट्यूशन बनाना चालू कर दिया था। अभी आगे आते हैं। अब क्या होता है कि दिसंबर नाइनटीन फोर्टी सिक्स में क्या था, इंडिया पाकिस्तान एक था, लेकिन इसके बाद में जब नाइनटीन फोर्टी सेवन आता है तो तब क्या होता है, पार्टीशन हो जाता है। अब कंट्री का पार्टीशन हो गया, तो पार्टीशन से पहले जो मेंबर चूज किए गए थे वो मेंबर थे तीन सौ नवासी मेंबर, ठीक है। तो पार्टीशन से पहले कितने मेंबर्स थे? पार्टीशन से पहले तीन सौ नवासी मेंबर्स थे। अब ये तीन सौ नवासी मेंबर्स थे, लेकिन अब पार्टीशन हो गया तो एक पाकिस्तान बनेगा, एक इंडिया बनेगा। तो जो लोग पाकिस्तान वाली स्टेट लेजिस्लेटिव असेंबली से इलेक्ट होकर आए थे या, या फिर वहां की प्रोविंशियल लेजिस्लेटिव काउंसिल से इलेक्ट होकर आए थे, तो उन लोगों को अब इंडिया की कॉन्स्टिट्यूशन बनाने के लिए थोड़ी ना बुलाएंगे, वो पाकिस्तान का कॉन्स्टिट्यूशन बनाएंगे। तो ये जो तीन सौ नवासी मेंबर्स की बॉडी थी ये स्प्लिट हो जाती है, ठीक है। तो पार्टीशन के बाद में डिवीजन ऑफ Constituent Assembly होता है, और वो Constituent Assembly अब जो इंडियन Constituent Assembly बनी थी, जो इंडिया का कॉन्स्टिट्यूशन बनाएगी, उसमें दो सौ निन्यानवे मेंबर्स थे। ये दो सौ निन्यानवे मेंबर्स थे, इन्होंने इंडिया का कॉन्स्टिट्यूशन बनाया था। I hope it is clear. Partition होता है, पार्टीशन के बाद में जो Constituent Assembly रहती है वो डिवीजन होता है उसका। पहले तीन सौ नवासी मेंबर थे, डिवीजन होने के बाद में दो सौ निन्यानवे मेंबर ने इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन बनाया। अब ये दो सौ निन्यानवे मेंबर ने इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन बनाया, तो इन लोगों ने क्या किया, इन लोगों ने इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन के लिए एक पहले मतलब बहुत सारे डिबेट्स डिस्कशन चलते रहे। तो ये दिसंबर नाइनटीन फोर्टी सिक्स से इन्होंने बहुत लंबे समय तक नवंबर नाइनटीन फोर्टी नाइन तक कॉन्स्टिट्यूशन बना के रेडी किया, ठीक है। दो ढाई साल से ऊपर का समय लिया इन्होंने, और उसमें भी मतलब इतने टाइम पीरियड में एक सौ चौवालीस डेज तक ये प्रेजेंट रहे, डिबेट्स हुई, डिस्कशंस हुई, सारे प्रोविजंस को डिस्कस किया गया और फिर कॉन्स्टिट्यूशन बना। अब देखिए यहाँ पे एक आ, मतलब एक थोड़ा सा समझाने वाली चीज है, उसे समझिएगा, adoption versus implementation of the constitution. तो दिसंबर नाइनटीन फोर्टी सिक्स से बनाना चालू किया था कॉन्स्टिट्यूशन, और बना के रेडी कब कर दिया था, छब्बीस नवंबर नाइनटीन फोर्टी नाइन ने, नाइनटीन फोर्टी नाइन पे, ठीक है। तो इतने टाइम पीरियड में हमारा कॉन्स्टिट्यूशन बन गया था। तो hereby we have adopted the constitution, we have made the constitution. और उसके बाद में इंप्लीमेंट कब किया गया था उसे, उस कॉन्स्टिट्यूशन को लागू कब किया गया था, छब्बीस जनवरी नाइनटीन फिफ्टी में लागू किया गया था। दो महीने रोक के रखा था, उसके बाद में लागू किया था। एग्जाम्पल के तौर पर जैसे क्या है, आपने एक नया घर बनाया है, तो आपने एक नया घर बनाया है, घर बन के रेडी हो गया है कब, एक जनवरी को मान लो, एक जनवरी को बन के रेडी हो गया है और आपने पूजा वगैरह भी करवा दी, सारी चीजें हो गई एक जनवरी को। लेकिन क्या है, आप शिफ्ट मान लीजिए चार जनवरी को हो रहे हैं, या फिर आप शिफ्ट मान लीजिए एक फरवरी को हो रहे हैं, तो आपने एक महीना यहाँ पे क्या करा, एक महीना आपने यहाँ पे डिले किया है ना। तो यहाँ पे क्या बोलेंगे, आपका घर बन गया था, रेडी हो गया था एक जनवरी को, लेकिन आप उसमें रहने कब लगे, आप रहने लगे एक फरवरी से, क्योंकि एक फरवरी को आपने उसमें आ, मतलब अपना सामान रखा और रहना स्टार्ट किया। तो ठीक वैसे ही कॉन्स्टिट्यूशन के साथ है कि कॉन्स्टिट्यूशन हमारे हमने बना के रेडी कर दिया था छब्बीस नवंबर को, छब्बीस नवंबर को हमारा कॉन्स्टिट्यूशन बन गया था नाइनटीन फोर्टी नाइन में, लेकिन हमने उसे लागू कब किया, इंप्लीमेंट कब किया, इंप्लीमेंट दो महीने बाद किया। क्यों किया दो महीने बाद, क्यों किया, क्या क्या लगता है आपको, क्या कारण हो सकता है इसके पीछे? इसके पीछे कारण है, इसके पीछे कारण यह है कि आ, मतलब जैसे जिन लोगों को हिस्ट्री में इंटरेस्ट है और वैसे टेंथ क्लास में आप पढ़ोगे तो मैं बताता हूं कि छब्बीस नवंबर को बन गया था, सारी चीजें तैयार थी, लेकिन हमने छब्बीस जनवरी को इसलिए लागू किया नाइनटीन फिफ्टी में क्योंकि नाइनटीन थर्टी में अगर पीछे जाते हैं, फ्लैशबैक में अगर जाओगे तो नाइनटीन थर्टी में एक बार क्या हुआ था, जो कांग्रेस की अलग अलग मीटिंग होती है, कल एक कांग्रेस सेशन कराची वाला मैंने आपको बताया था, कमेंट सेक्शन में आप बताइएगा कि कराची कांग्रेस सेशन में क्या हुआ था, ठीक है। आ, तो नाइनटीन थर्टी वन में जो कराची हुआ था, अभी मैं आपको नाइनटीन थर्टी की बात बता रहा हूं। नाइनटीन थर्टीन में क्या हुआ था कि जवाहरलाल नेहरू ने यह प्रोक्लेम किया था कि आने वाली छब्बीस जनवरी को हम क्या बनाएंगे, इंडिपेंडेंस डे बनाएंगे, ठीक है। तो जवाहरलाल नेहरू का यह मानना था कि छब्बीस जनवरी को हम इंडिपेंडेंस डे बनाएंगे। उन्होंने पूर्ण स्वराज रेजोल्यूशन पास कर दिया था लाहौर सेशन में नाइनटीन ट्वेंटी नाइन में, सॉरी। तो नाइनटीन ट्वेंटी नाइन में जो पूर्ण स्वराज रेजोल्यूशन पास किया था वो किस तारीख को सिग्निफिकेंस दे रहा था, वो दे रहा था छब्बीस जनवरी को। मतलब छब्बीस जनवरी की अगर आप हिस्टोरिकल इंपॉर्टेंस देखो तो उस दिन हमने ऐसा प्रोक्लेम करा था कि हमारे को छब्बीस जनवरी को क्या मिल जाएगी, आजादी मिल जाएगी, लेकिन उस समय मिल नहीं पाई छब्बीस जनवरी को आजादी। और यहां पे आजादी हमें कब मिली थी, पंद्रह अगस्त को मिली थी। तो ये डेट आसपास में ही थी छब्बीस नवंबर और छब्बीस जनवरी। तो हमारे कॉन्स्टिट्यूशन मेकर्स ने सोचा क्या कि इस डेट की छब्बीस जनवरी की अपने आप में एक बहुत बड़ी सिग्निफिकेंस है। जवाहरलाल नेहरू ने उस दिन पूर्ण स्वराज का रेजोल्यूशन पास किया था, मतलब उन्होंने ऐसा बोला था कि हम छब्बीस जनवरी को क्या बनाएंगे, आजादी बनाएंगे, लेकिन मिल नहीं पाई थी। तो उस डे को सेलिब्रेट करने के लिए हमने क्या करा, चलो आजादी नहीं मिल पाई उस दिन तो कुछ नहीं हुआ, आज हम आजाद हैं और हमारा कॉन्स्टिट्यूशन हम लागू करने वाले हैं, इंप्लीमेंट करने वाले हैं, तो हम छब्बीस जनवरी नाइनटीन फिफ्टी को इंप्लीमेंट करेंगे। आगे समझ में, इस कारण से हमने दो महीने डिले करा था, क्योंकि छब्बीस जनवरी की अपने आप में सिग्निफिकेंस है। जवाहरलाल नेहरू ने क्या करा था, उस दिन एक रेजोल्यूशन पास करा था कि हमें इस दिन आजादी मिल जाएगी। I hope this is clear, ठीक है। और इसीलिए हम क्या बनाते हैं, छब्बीस जनवरी को रिपब्लिक डे बनाते हैं। रिपब्लिक डे क्यों बनाते हैं, रिपब्लिक का मतलब होता है एक ऐसा फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट या फिर एक ऐसा स्टेट, एक ऐसा कंट्री जहां पे जो कंट्री का हेड होगा वो इलेक्टेड पर्सन होगा, ठीक है, इलेक्टेड पर्सन हेड होगा। तो ये रिपब्लिक डे बनाता है। इस दिन को हमने कॉन्स्टिट्यूशन अडॉप्ट किया था और इसे हम गणतंत्र दिवस के नाम से जानते हैं, गणतंत्र यानी रिपब्लिक, ठीक है। तो I hope ये पूरी पिक्चर आपको क्लियर हो गई है। अडॉप्शन और इंप्लीमेंटेशन का क्वेश्चन नहीं आता है वैसे, लेकिन फिर भी समझा दिया। क्वेश्चन वन मार्क्स में जरूर आ सकता है कि कब हमने इंप्लीमेंट किया था, कब अडॉप्ट किया था, कब लागू हो गया था हमारा कॉन्स्टिट्यूशन और कब बन के तैयार हो गया था, इस तरह से। तो एक Constituent Assembly बताया मैंने आपको, बताया कैसे इलेक्ट होती थी, फिर पार्टीशन के बाद में कैसे स्प्लिट हुई है, फिर उसके बाद में कब कॉन्स्टिट्यूशन रेडी हो गया था और कब हमने इंप्लीमेंट किया, उसे कब लागू किया। अभी अभी ये देखते हैं हम कि अच्छा आप ये बताइए, सत्तर साल हो गए आज, सत्तर साल से ऊपर हो गया है, आज हम उस पुराने कॉन्स्टिट्यूशन को क्यों आज भी माने हुए, मतलब उस कॉन्स्टिट्यूशन को आज भी क्यों हम संभाल के रखें, आज भी उस कॉन्स्टिट्यूशन के हिसाब से क्यों चलते हैं। ऐसा बोल सकते हैं ना कि वो तो बहुत पुराने समय में बनाया गया था तो अब उसकी इंपॉर्टेंस नहीं रही, हमें कॉन्स्टिट्यूशन चेंज करना चाहिए, ये सारी चीजें ऐसा बोला जा सकता है। लेकिन हम आज भी उस कॉन्स्टिट्यूशन को एक्सेप्ट क्यों कर रहे हैं, उसके पीछे कारण समझते हैं। देखो तो सबसे पहले उसकी लेजिटिमेसी देखिए। लेजिटिमेसी ऐसी देखिए कि बहुत सारी कंट्रीज में हमने देखा है, जैसे नेपाल का आपने सुना होगा या पढ़ा होगा कि नेपाल में उन्होंने अपना कॉन्स्टिट्यूशन को बार बार रीराइट करा है, ठीक है, फिर से लिखा है। क्यों? क्योंकि वो वहां के लोग उस कॉन्स्टिट्यूशन से खुश नहीं थे, ठीक है। और भी वर्ल्ड में दूसरी कंट्रीज में ऐसा हुआ है। तो हमारे कॉन्स्टिट्यूशन के साथ में लेकिन ऐसा नहीं है। हमारा कॉन्स्टिट्यूशन जो है तो उसे एक्सेप्ट किया गया है, हर सोशल ग्रुप ने एक्सेप्ट किया है। कुछ आवाजें उठी थी जरूर आजू बाजू के ग्रुप से, लेकिन ब्रॉडली अगर देखा जाए तो हर पॉलिटिकल पार्टी हमारे कॉन्स्टिट्यूशन को एक्सेप्ट करती है, हर सोशल ग्रुप हमारे कॉन्स्टिट्यूशन को एक्सेप्ट करता है, हर रिलीजियस ग्रुप, हर कास्ट, मतलब जितनी भी कास्ट है सारी कास्ट हमारे कॉन्स्टिट्यूशन को एक्सेप्ट करती है। तो हमारे कॉन्स्टिट्यूशन की जो लेजिटिमेसी है, जो उसकी इंपॉर्टेंस है, जो उसकी वैल्यू है लोगों में, वो बहुत ज्यादा है। इस कारण से हमें जरूरत ही नहीं पड़ी कभी कि हमारा कॉन्स्टिट्यूशन हमें बदलना पड़े। अगली चीज क्या है, Constituent Assembly represented the people of India. अब देखिए क्या है, वही वाली चीज जो मैंने आपको बताई इलेक्टेड रिप्रेजेंटेटिव का, कि उस समय पे क्या था, यूनिवर्सल अडल्ट सफरेज तो था नहीं, मतलब कि किसी भी प्रकार से कोई वोटिंग राइट तो था नहीं, फिर भी हम उस Constituent Assembly को ऐसा क्यों बोल सकते हैं कि हाँ वो Constituent Assembly बहुत अच्छी थी, तो वो थी बहुत अच्छी। क्यों? क्योंकि जो प्रोविंशियल लेजिस्लेटिव काउंसिल्स थी, जो स्टेट असेंबलीज थी उस समय पे, तो वो क्या थी, प्रोविंशियल लेजिस्लेटिव काउंसिल्स अलग अलग जियोग्राफिकल एरिया से थी। मतलब कहीं की, मतलब जैसे सदर्न इंडिया की कोई प्रोविंशियल लेजिस्लेटिव काउंसिल थी, वैसे नॉर्थ इंडिया की थी, वेस्टर्न इंडिया की थी, अलग अलग प्रोविंशियल लेजिस्लेटिव काउंसिल्स थी। अब ये प्रोविंशियल लेजिस्लेटिव काउंसिल्स क्या करती थी, इन्होंने जब सिंगल ट्रांसफरेबल वोट के थ्रू Constituent Assembly के मेंबर्स को डिसाइड किया है, तो एक फेयर, मतलब एक कह सकते हैं एक फेयर जियोग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन मिला है हमें। मतलब हमें हर क्षेत्र से क्या मिले हैं, हर क्षेत्र से लीडर मिले हैं। हो सकता था शायद अगर यूनिवर्सल अडल्ट फ्रेंचाइजी के बेसिस पे भी आप लाते ना, तो भी इतनी इतनी डाइवर्स Constituent Assembly नहीं मिल सकती थी आपको। इसमें कांग्रेस के अंदर के लोग भी थे, कांग्रेस के बाहर के लोग भी थे, दूसरी पार्टी के लोग भी थे जो कांग्रेस की पॉलिसीज को अपोज करते थे, वैसे लोग भी थे। तो जब एक बोल सकते हैं एक अच्छा मिक्सचर बन गया था। अब ये अच्छा मिक्सचर जब था तो ये तय था कि अब ये जो कॉन्स्टिट्यूशन बनाएंगे सभी वर्ग की बात को देखते हुए, सभी वर्ग की इंटरेस्ट को समझते हुए, सोचते हुए कॉन्स्टिट्यूशन बनाएंगे। तो इसके चलते क्या है कि हमें हमारे कॉन्स्टिट्यूशन के बारे में कभी सोचने की जरूरत ही नहीं पड़ी कि कॉन्स्टिट्यूशन बदलना चाहिए। ठीक है, क्यों? क्योंकि वो हमारी कंट्री के सारे पीपल को क्या करते थे, रिप्रेजेंट करता था। Constituent Assembly represented the people of India. अब अगली चीज क्या, last, process by which it was made. अब process by which it was made को समझिएगा कि कॉन्स्टिट्यूशन की लेजिटिमेसी इस कारण से भी है क्योंकि जिस तरह से कॉन्स्टिट्यूशन बनाया गया था वो अपने आप में एक बहुत ही बड़ा अचीवमेंट रहा है। कैसे? जैसे हमने एक ड्राफ्टिंग कमेटी बनाई, कुछ फैक्चुअल डिटेल्स इन्हें ध्यान रखिएगा। जैसे राजेंद्र प्रसाद जो थे तो Constituent Assembly के प्रेसिडेंट थे, वन मार्क्स में पूछा जा सकता है। उसके बाद में ड्राफ्टिंग कमेटी मतलब जैसे होता है ना आपकी क्लास में मान लो पिकनिक पे जाना है तो टीचर ने क्या बोल दिया, टीचर ने चार बच्चों को बोल दिया कि आप सारी प्लेसेस डिसाइड करके आइएगा कहाँ जाना है, बजट बना के लाइएगा कितना पैसा लग सकते हैं, कैसे कहाँ रुकेंगे, क्या करेंगे, सारी चीजें। तो आप एक ड्राफ्ट बना के लाएंगे, मतलब कच्चा चिट्ठा जिसे बोलते हैं ना। तो उस तरह से क्या हमने कॉन्स्टिट्यूशन ऐसा नहीं कि बस बैठे और बना दिया, कॉन्स्टिट्यूशन का पहले ड्राफ्ट बनाया गया था, मतलब क्या होना चाहिए हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में। और इस ड्राफ्टिंग की रिस्पॉन्सिबिलिटी किसको दी थी, डॉक्टर बी आर अंबेडकर को। इसीलिए उन्हें क्या कहा जाता है, फादर ऑफ इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन भी कहा जाता है। तो उन्होंने कॉन्स्टिट्यूशन ड्राफ्ट किया था और ड्राफ्टिंग कमेटी के चेयरपर्सन भी वो थे। तो ये दो फैक्चुअल डिटेल ध्यान रखिएगा। Constituent Assembly के प्रेसिडेंट कौन थे? डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद, जो आगे जाके कंट्री के पहले प्रेसिडेंट बनेंगे। और ड्राफ्टिंग कमेटी के चेयरपर्सन कौन थे? तो डॉक्टर भीमराव भीमराव अंबेडकर, ये भी ध्यान रखना है आपको, ठीक है। तो process by which it was made में मैं बताना चाह रहा था कि जिस तरह से हमारा कॉन्स्टिट्यूशन बना है वो तरीका अपने आप में बहुत यूनिक था कि बहुत पहले सबसे पहले ड्राफ्टिंग की गई, ड्राफ्टिंग की गई तो एक आ, कह सकते हैं कि एक आ, जो डॉक्टर बी भीमराव अंबेडकर थे, बी आर अंबेडकर थे, ये एक लॉ प्रोफेशनल थे, ठीक है, लॉयर थे। तो इन्होंने बहुत सूझबूझ से हर कंट्री से कुछ ना कुछ सीख के हमारे पास्ट एक्सपीरियंसेस को मिला के एक बहुत अच्छा कॉन्स्टिट्यूशन का ड्राफ्ट तैयार किया। अब जब वो ड्राफ्ट उन्होंने प्रेजेंट किया तो ऐसा नहीं कि जो उन्होंने प्रेजेंट किया उसे एक्सेप्ट कर लिया गया, उस पर बहुत ज्यादा डिबेट्स हुई, उस पर बहुत ज्यादा डिस्कशंस हुए। एक सौ चौवालीस डेज तक क्या हुआ, मीटिंग होती थी, डेलिब्रेशंस होते थे, डिबेट्स होती थी, डिस्कशंस होते थे। उसमें दो हज़ार अमेंडमेंट लाए गए, ठीक है, दो हज़ार amendment, can you imagine, दो हज़ार अमेंडमेंट लाए गए, दो हज़ार बार चेंजेस किए गए, दो हज़ार तरीकों से चेंजेस किए गए। इतना डिबेट डिस्कशन हुआ। डिबेट डिस्कशन होने के बाद में क्या है कि अमेंडमेंट्स लाए गए, अमेंडमेंट्स के बाद में जो भी चीजें एक्सेप्ट की गई है, जैसे फंडामेंटल राइट्स एक्सेप्ट किए गए हैं या फिर कह सकते हैं रिजर्वेशन एक्सेप्ट किया गया है, तो वो क्यों किया गया, उसके पीछे रैशनल निकाला गया, मतलब उसके पीछे क्या निकाला गया कि क्या कारण हो सकता है, रैशनल दिया गया। तो देख सकते हैं आप कि जिस प्रोसेस से कॉन्स्टिट्यूशन बना है उस प्रोसेस में क्या है, कितनी सारी अलग अलग चीजें, कितनी सारी अच्छी चीजें हैं कह सकते हो, और इसी कारण से हमारे कॉन्स्टिट्यूशन का एक्सेप्टेंस है, मतलब उस कॉन्स्टिट्यूशन को हम आज भी उतनी ही वैल्यू देते हैं जितनी सत्तर साल पहले जब वो बना था तब थी। I hope this is clear. तो इसी के साथ में हमने वाला टॉपिक क्लियर कर चुके हैं। हमने देखा Constituent Assembly क्या थी, कैसे कॉन्स्टिट्यूशन बना और कॉन्स्टिट्यूशन की आज भी उतनी वैल्यू क्यों है, आज भी उतना एक्सेप्टेंस क्यों है। इस चैप्टर के नोट्स आप हमारी official website Magnet Brains dot com पर जाकर बहुत आसानी से डाउनलोड कर सकते हैं। Magnet Brains डॉट कॉम पर आपको क्लास फोर्थ से क्लास ट्वेल्थ तक सभी सब्जेक्ट्स, सभी चैप्टर्स और सभी चैप्टर्स के सब टॉपिक्स एक अरेंज फॉर्मेट में अवेलेबल होंगे, जिन्हें आप बहुत आसानी से पढ़ सकते हैं, समझ सकते हैं और डाउनलोड कर सकते हैं। Feel free to visit our official website Magnet Brains dot com. अब नेक्स्ट वीडियो में हम डिस्कस करेंगे guiding values of Indian constitution. तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you, thank you very much.